जे हिंदोस्तों स्वागत आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए हाँ पर बहुत ही महत्तपूर्ण कॉस्चन आंसर तिलोचन सास्तरी जी से सम्बंदित वीडियो पूरा वस्त देखना है अगर आप चैनल पर पहली बारा है त सब्मारा वीडियो को शेयर करें ताकि अनलोग वीडियो देख सकें तो यहां पर आपके लिए बताते हैं कि सेल पनालोड किπαक्शिया स्बाइब में लगेड़ाना है तो प्ले स्टेडितेट क्लासे अप तल्लूचन सास्तरी जी से समंबंदत पर्श्ट कारें तो यहां पर पूँचा जाता है कि तिल्लोचन जी का जन्म कब हुआ था यह आपको बताना है तो आपका बिल्कुल सही right answer है question number 1 है और एक का सही answer है इनका जन्म हुआ था 1917 में यानि कि 20 अगस्त 1917 को इनका जन्म हुआ था बिल्कुल सही तिल्लोचन जी का बास्त्विक नाम वाने जाता है तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है बासू देव से हैं आपका सही आंसर है आदुनेक हिंदी की प्रिगती सील का पिधारा की त्रई में कौन सामिल नहीं है सामिल नहीं पूछा है तो लोचन मुपति बोद समसीर बहादुर से नागर्जन इस चार विकल है तो आदुनेक हिंदी की प्रिगती सील का पिधारा की त्रई में कौन सामिल नहीं है तो मुपति बोद आपका विकल्प नंबर बी यहां पर सही आंसर होगा कॉस्चन नंबर चार पूछा है तिल्लोचन को साहे तकादमियों प्रोस्कार से कब सम्मानेत किया गया सो ब्यासी इस भी आपका राइट आंसर होगा तिल्लोचन को किस रचिना के लिए साहे तकादमियों प्रोस्कार से सम्मानेत किया गया तो ताप के ताय हुए दिन यह आपका सही आंसर होगा विकल्प नंबर यहां पर भी राइट आंसर बिल्कुल चाही बहुत बढ़िया अंगला कॉस्चन है तिल्लोचन को सला का सम्मान से कब सम्मानेत किया गया यह महत्तपुल कॉस्चन है आपका यह के लिए सला का सम्मान से कब सम्मानेत किया गया तो सभी लोग बताएंगे क्या होगा इसका सही आंसर चार विकल्प आपके आपर दे गए हैं और कॉस्चन नमबर 6 का राइट आंसर है, 1980 इसवी विकल्प नमबर एक सही आंसर होगा, तिलोचन का पिर्थम का पे संग्राय माना जाता है, ताप की ताय हुए दिन, दिगंत, गुलाब और बुल-बुल या धरती ये चार विकल्प है, Q7 है, और 7 का राइट आंसर है, इनका पिर्थम का पे संग्राय पूँचा है, तो धरती आपका राइट आंसर है, जिसका पिर्कासन 1945 इस भी माना जाता है, तिलोचन का गजल संग्राय माना जाता है, इनका गजल संग्राय पूँचा है, ताप की ताय हुए दिन, दिगंत, ध भुल्बुल तो इनका गजल संग्रह पूंचा है तो गजल संग्रह में हो जाएगा गुलाब और बुल्बुल यानि की विकल्प नंबर सी राइट आंसर कॉस्चे नंबर नो पूंचा है कि हिंदी साहते के बह कभी जिनोंने अंग्रेजी चंद को हिंदी पृतिश्टित किय यह आपको यहाँ पर बता ने पृतिश्टापित किया यह पूंचा गया कि हिंदी साहते के बह कभी जिनोंने अंग्रेजी चंद को हिंदी पृतिश्टापित किया तो आपका राइट आंसर है तो नो का राइट आंसर है आपका विकल्प नंबर एक यानि की तिरलोचन अधार पर की है उनलाला रोला चपपाya कुंड्लिया तो कोस्चन 10 नमबर 10 है और 10 का सभी आंसर आपका यहां पर होगा क्या होका राइक आंसर सभी लोग बताएंगे महत्तपुण कोस्चन है और 10 का राइक नमबर सिर आंसर याणिकि रोला चंद पर तुल्वचनन सौनेट चंद की रचिना, रूल चंद की आधार पर की है Question number 11 है, मुक्तिबोद की कविताएं आलोचन आत्मक रचिना किस ने लिखी है तुलोचन, मुक्तिबोद, समसिर बहादुर से है या नागरजुन Question number 11 है, और 11 का राइट आंसर है Question number 12 है, तुलोचन का कहानी संग्रे कौन सा माना जाता है Question number 12 है, महत्तिबोद है और तुलोचन का कहानी संग्रे है, तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है देशकाल, देशकाल इनका यह जो है, कहानी संग्रे माना जाता है बिल्कुल सही महत्तपुन कॉस्चन आप से यहाँ पर पूंचा गया है कॉस्चन नमबर 13 की बात करें तिलोचन ने कासी हिंदू विस्विध्याला से किस विसाई से इस नातकोतर की उपादी प्राप्त की है इजनों ने अंग्रेजी से हिंदी से संस्क्रिज या फिर उर्दु से इस आप के चार विकल्प देगा है कॉस्चन नमबर 13 का राइट आंसर बता रहा है तो अंग्रेजी आपका सही आंसर होगा अंगला question है कि तिलोचन ने लाहर विस्विध्यालाई से किस विसाइसे PhD की उपाधी प्राप्ति की है हिंदी, संस्कृत, अंग्रेजी, उर्दू ये चार विकल्प है तो लाहर विस्विध्यालाई से इन्होंने किस विसाइसे PhD की उपाधी प्राप्ति की है तो Sanskrit आपका right answer यहाँ पर होगा तिलोचन की रचिनाओं का प्रकासन बर्स के अनुसार सही क्रम किस विकल्प में है तो भाई क्रम आपको बताना है यह आपके चार विकल्प है Question number आपका यहाँ पर 15 है और इन में से बताईए यह जो है आपका सही answer है बिलकुल सही यहाँ पर देखे इनका जो है रचिनाओं का प्रकासन बर्स के अनुसार सही क्रम बिलकुल सही right answer है भी आपका सही answer होगा तिलोचन का जन्म कहाँ पर हुआ था यह महत्तपूर्ण question पूंचा गया है आपसे question number 16 है और 16 का सही answer है इनका जन्म बताना है कहाँ पर हुआ था महत्तपूर्ण question पूंचा गया है और बिलकुल सही right answer है आपका इनका जन्म हुआ था कहाँ पर आपके दो बिकल्प और यहां पर दिये गए हैं देख लेते हैं देखे यह हैं और दो बिकल्प और तो इनका कट घरा चिरानी पत्ती सुल्तान पूर उत्तर प्रिदेश में इनका जन्म हुआ था तो बिकल्प number D आपका यहां पर सही answer होगा तिल्लोचन के किस काब्व में तीन सानेट हैं जिसमें एक माओ पर दूसरा स्वास्चंद बोस पर और तीसरा महत्मा गांधी पर है यह आपको बताना है तो आपका राइट आंसर है कि किस काब्व में तीन सानेट हैं तिल्लोचन के तो सब्द आपका बिलकुल सही राइट आंसर है यानि की विकल्ब नंबर आपका एक डाइट आंसर है जिसका प्रकासन माना जाता है 1980 अंगला क्वोस्चिन क्वोस्चिन नंबर अपना 18 है कि सामेबाद के पत्मे लीद किया करते हैं मानायता का पोश्टर देखा लगे रैंक बने प्रुक्त पंथिया तिल्लोंचन के किसे काव्भेसे ली गए है ये पंथिया ली गए हैं इसे काबिसी पंतियां ली गई है कॉस्चन नमबर 19 है किसने लिखा है कि तुलोचन का अरगान जायसी और निराला की अरगान से भिन्न है एह ठेटे गवई का अरगान है इस रश्टी से भी जायसी के अधिक निकट है इसे किसने लिखा है रामचन सुकल जी ने, हजारी प्रसाद दुबेदी जी ने रामकुमार बर्मा जी ने, डाक्टर बच्चन सेहन जी ने तो कॉस्चन नमबर 19 है और इसे लिखा है किसने डाक्टर बच्चन सेहने कॉस्चन नमबर 20 पूँचा है सच मुछ इधर तमारी याद तो नहीं आई, जूट क्या कहूं पूरे दिन मसीन पर खटना, बासे पर आकर पड़ जाना और कमाई का हिसाब जोड़ना बराबर चित उचटना, यह आपको उपरुक्त पंतियां निरा इंतलोचन के किस काब से ली गई हैं, यह आपको बताना ह पंतियां ली गई हैं, किस काब से ली गई हैं, गाइट आंसर है, परदेशी के नाम पत्र इस काब से ली गई हैं, बिल्कुल सही बहुत बढ़ियां, यहाँ पर अंगला कॉस्चन देख लेते हैं, कॉस्चन नमबर आपका एक कैसे, सॉनेट उनका सदा हुआ चंद है, यहाँ पर पूचे जा रहा हैं आपसे, और जो कथन है, बहे किस का है, तो कॉस्चन नमबर 21 का राइट आंसर आपका होगा, यहाँ पर विकल्प नमबर D, यानि की डाक्टर बच्चन सहजी का यह कथन है, कॉस्चन नमबर 22 है, कि लंबी कवीता, निवला की रचीता कौन म कॉस्चन है, लंबी कवीता मानी जाती है, निवला की रचीता मानी जाती है, तो 22 का आपका सही आंसर है, यानि की विकल्प नमबर D, आपका सही आंसर होगा, कॉस्चन नमबर 23 की बात करें, यहाँ पर 23 क्वा कॉस्चन क्या पूच्चा गया है, तो देखिए, तो लोचन क यहांपका पर राइट आंसर बताया है कि किस राइट आंसर बताया है कि को परगतिबाद यानिकी विकल्ट नंबर भी आपका सही आंसर होगा तिलोचन की प्रिसिद्ध कभीता चंपा काले काले अक्षर नहीं चीनती उनके किस काब्ब संग्राय में संकलत है यह आपको बताना है तो यह आपको प्रिसिद्ध कभीता है चंपा काले काले अक्षर नहीं चीनती उनके किस काब्ब संग्राय में संकलत है तो question number 24 का right answer है धरत धर्ती आपका right answer है बिल्कुल सही अगला question है तिलोचन ने किस पत्रिका का समपादन किया है मत्तपूर question है बानर प्रभाकर हंस उप्रुक्त सभी तो आपको इहांपर सही answer क्या होगा कि इन्होंने किस पत्रिका का संपादन किया है ये पूछा है question number 25 में तो बिल्कुल सही right answer ने इन्होंने उप्रुक्त है सभी पत्रिका यानि कि बानर प्रभाकर हंस ये जो है इन सभी का संपादन तिल्लोचन जी ने किया है question number 26 की बात करें बही तिल्लोचन है चीर भरा पाजामा भीक मांगते उसी तिल्लोचन को देखा कल उप्रुक्त पंतियों की रचीता कौन है question number 26 है महत्तपूर है और आपका सही answer है तिल्लोचन आपका विकल्प नमबर एक सही answer होगा question number 27 धर्ती कापवे का प्रकासन आपके लिए बताना है और आपके लिए हमने अभी बताये था कि धर्ती कापवे का प्रकासन वर्स माना जाता है बहे माना जाता है कौनसा विकल्प नमबर बी यानि की 1945 इस भी माना जाता है गुलाब और बुलबुल काबे का प्रिकासन वर्स क्या माना जाता है गुलाब और बुलबुल ये कवीता संग्रह धर्ती गुलाब और बुलबुल दिगानत ताप के ताविए देने सब्द में उस जनपत का कभी हूँ ये इनके कभी तह संग्रह माने जाते हैं कि इनके तिल लो चंजी के अंगला कॉस्चन यहाँ पर गुलाब और बिलबुल का प्रकासन वर से पूँचा है तो आपका बिलकुल सही राइट आंसर उनने सो चपन राइट आंसर होगा question number आपका यहाँ पर 29 पूँचा है क्या पूँचा है ताप के ताय हुए दिन काभे प्रकासित हुआ था यह आपको बताना है question number आपका यहाँ पर 29 है 29 कराइट आंसर है आपका विकल्ब नंबर यहाँ पर जो डी है वह सही आंसर है या चैती मेपल या रोजाना मचा तो आपका यहाँ पर सही आंसर क्या होगा तो देखें यहाँ पर आपका सही आंसर विकल्प नमबर C नहीं पूचा है तो इनका काप तिलोचन जी का नहीं है मेपल उस विकल्प को चुनिए जिसमें उल लिखे तो सभी काप बरचना चैती यह जो है आपका सही आंसर है विकल्प नमबर B राइट आंसर यहाँ पर होगा question नमबर आपका यहाँ पर 32 क्या पूचा गया है तो देख लेते हैं फूल नाम है यह एक काप बे का प्रकासन वर्स बताना है क्या माना जाता है फूल नाम है एक काप बे का प्रकासन व तो आपका यानि की विकलत नमबर आपका यहां पर सी right answer होगा question number 34 पूँचा है जीने की कला कब्ब का प्रकासन बर से बताने इसका प्रकासन कब हुआ question number 34 है महत्तपुन है और आपका बिल्कुल सही right answer है जीने की कला कब्ब का प्रकासन कब हुआ तो इसका प्रकासन हुआ था कब विकल्प नमबर एक सही आंसर है 2004 में तो यह आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है कहा नहीं संग रहे कभी तह संग रहे माना जाता है कभी तह संग रहे तिलोचन का निधन कब हुआ यह महत्तपूल कॉस्चिन आप से यहां पर पूंचा गया तिलोचन जी का निधन कब हुआ तो आपका बिल्कुल सही राइट आंसर है कि तिलोचन जी का निधन कब हुआ तो 2007 आपका यहां पर सही आंसर होगा 9 दिसंबर 2007 को गजियाबाद में इनका निधन हो गया था तो लोचन जी का इनका जन्म कब हुआ था तो इनका जन्म 20 अगस्त है 20 अगस्त 1917 को इनका जन्म हुआ था इनका जन्म कहां पर हुआ था तो इनका जन्म हुआ था उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर जिले के कट घरा चिनानी मिट्टी इनमें इनका जन्म हुआ था इनका तिलोचन जी का तिलोचन जी का मूल नाम या बास्त बेक नाम इनका था बासु देव से हैं तो यहाँ पर आपन न देखी भौती महत्त पुन question answer तो लोचन सास्त्री जी से संबंदित क्या सलगा वीडियो कमेंट में जरू बताएं अगर आप चैनल पर पहली बारा हैं चैनल को सस्क्राइब कर लें वीडियो को लाइक कर लें ज्यादा से ज्यादा वीडियो को सेर करें ताकि अनलोग भी वीडियो देख सकें आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंद